जय श्री कृष्णा, कैसे हो सब लोग? तो अच्छे ही होंगे और अच्छे ही होना भी चाहिए। तो ये संडे का ब्लॉग है और देखिए ये मेरे घर का मंदिर है। सुबह सुबह का टाइम है, पूजा कर चुकी हूँ मैं भगवान जी की और आज संडे है तो gaytri Mandir भी जाना है।
भूर्भुवः स्वः तस्य वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा।
और ये बलिवैश्य यज्ञ कर रही हूँ मैं, जो कि मैं रोज़ करती हूँ।
इदं ऋषिभ्यम् इदं नमामम्।
तो इसमें पांच आहुति देते हैं और सबको अपने घर में सबको करना चाहिए ये यज्ञ।
ॐ भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। इदं नरेभ्यम् इदं नमामम्।
इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा मैंने गुड़ घी लिया है और हवन सामग्री ली है।
ॐ भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा।
अगर आपका भोजन बन जाता है तो आप थोड़ी सी रोटी वगैरह भी ले सकते हैं, जो भी बनता है आप वो ले लें।
इदं भूतेभ्यम् इदं नमामम्। थोड़ा सा दूर।
और बस मैंने जल छोड़ के हाथ जोड़ लिए और इसके बाद देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना, हमारे घर में जब हवन Puja paath ये होती है तो एक अलग ही ऊर्जा आती है। और बस अब मैं तैयार हो गई थी gaytri Mandir जाने के लिए, तो ये निकल लिए हैं। मैं थोड़ा वीडियो बनाने में लगी हुई थी तो चिढ़ रहे थे। और इसके बाद में ये है मंदिर का व्यू, हवन कर रहे थे और ये है हमारी माता जी। तो देखिए बस हवन हो चुका है, उसका वीडियो मैंने नहीं शूट किया था क्योंकि मैं लोग हवन पे करने हम लोग लग जाते हैं। और हवन करने के बाद वहाँ की इस तरह से पूरी साफ़ सफाई भी कर देते हैं। और ये है gaytri Mandir का परिसर। और उसके बाद मैं आ गई थी राधा कृष्ण मंदिर में, रास्ते में ही है gaytri Mandir से जब आते हैं तो मैंने वहाँ के दर्शन किए। और घर आने के बाद फिर मैं आ गई अपने छत पे। छत पे मैं एक घंटा रोज़ बिताती हूँ। तो देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ये फूल, बहुत ही खूबसूरत फूल हैं। और बहुत सारी जगह मैंने ये लगा रखे हैं। ये है मीठी नीम का पौधा, अभी बारिश हो गई तो सब अच्छे पौधे हो गए हैं, नहीं तो सब सूख गए थे। और इसमें पत्तियाँ आने लगी है अब, चांदनी का पौधा है ये, पहले मेरे वीडियो में देखा होगा। और ये है सहजन का या सुरजना बोलते हैं हम, उसका पौधा, लेकिन इसमें क्या पता क्या हो गया कि सारे पत्ते पीले हो रहे हैं। और देखिए गिलकी गिलकी लगने लगी है अब मेरे यहाँ। और अभी कुछ कुछ भाजियाँ उग रही है, छोटे छोटे पौधे टमाटर वगैरह के उग रहे हैं। इस बार मैं थोड़ा बोने में लेट हो गई थी तो अभी ज़्यादा अच्छे से नहीं उग पाए। अभी डाले हैं बीज मैंने। और देखिए गिलकी तो मेरे यहाँ लगने लगी। और ये दो गिलकी लगी है, एक छोटी गिलकी है और एक बड़ी। तो बड़ी वाली गिलकी आज हम तोड़ लेंगे और दो दिन बाद फिर छोटी वाली भी बड़ी हो जाएगी तो उसको तोड़ लेंगे। अभी बहुत कम सब्जियां लगी है, इस बार मैंने ज़्यादा नहीं बो पाई थी। और बस उसके बाद फिर मैंने नीचे आके नाश्ता बनाया। तो नाश्ते में क्या बनाया, आज मेरा ज़्यादा कुछ बनाने का मन नहीं कर रहा था। कल ब्रेड पकौड़े बनाए थे तो ब्रेड बची हुई थी तो बस हम लोग अब दूध ब्रेड खाऊँगी मैं, बच्चों ने चाय के साथ ब्रेड खा ली है, लेकिन मुझे दूध के साथ अच्छी लगती है ब्रेड। तो बस अब मैं ब्रेड को सेक के और दूध के साथ आज चाय सॉरी दूध और ब्रेड का ही नाश्ता करूँगी। और नाश्ता करने के बाद साथ साथ में घर के और भी काम निपटाती जा रही थी। सुबह सुबह तो ऐसे भी बहुत काम रहते हैं, लेकिन रविवार के दिन मैं नाश्ता ज़रूर बनाती हूँ, क्योंकि भोजन मैं थोड़ा लेट बनाती हूँ। जल्दी रोज़ तो हम लोग जल्दी बनाते हैं। और देखिए बस मैं आराम से इत्मीनान से बैठ के नाश्ता करूँगी। और नाश्ता करने के बाद बाकी कपड़े वगैरह धो के फिर मैं वापस किचन में आ गई थी और भोजन बनाने लगी थी। और आज बिल्कुल सिंपल सा भोजन बनाया मैंने, ज़्यादा ताम झाम नहीं किया है, सिर्फ मूंग की दाल और रोटी बनाई है, बहुत सिंपल सा भोजन बनाया है। और बस देखिए फटाफट रोटियां उतार रही हूँ मैं और अब सब लोग भोजन करेंगे। तो मैं परसती भी जा रही थी बच्चों को साथ में और इनको देती जा रही थी। और उसके बाद फिर मैंने भोजन किया। तो देखिए मूंग की दाल और मैंने मेरे लिए एक पराठा बना लिया था आखिरी में, क्या आलस आ रहा था तो मैंने फट से जो आखिरी का आटा बचा था उसका एक पराठा बनाया। और बढ़िया मूंग की दाल और पराठा ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है। तो बढ़िया मैं मूंग की दाल, पराठा, अचार, हरी मिर्च और प्याज, इतना बढ़िया सुकून मिलता है ना शांति से खाओ तो। मिलते हैं अगले वीडियो में। जैसे।